नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश पाठक Shivani Astro चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले कुछ दिनों से मैं ज्ञान, ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज हम लोगों ने चलाई है, जिसमें बेसिक से लेके एडवांस ASTROLOGY तक आपको सभी चीज पढ़ाई जा रही है। और अगर वो सीरीज को आप पूरा पढ़ लेते हैं, पूरा सुन लेंगे, तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। अभी तक उस सीरीज की करीब पचास से ऊपर पार्ट्स हो चुके हैं, तो उनको कृपया देख लें अगर ना देखे हो तो। आज हम आगे चलेंगे। तो अभी हम अंतर्दशा के बारे में बात कर रहे थे कि अंतर्दशा के फल कैसे मिलते हैं, किस किस तरीके से उनके फल प्राप्त होते हैं, तो उसके बारे में बात कर रहे थे। तो पीछे मैंने आपको कुछ नियम बताए अंतर्दशा के बारे में। आज मैं आपको कुछ डिफरेंट नियम बताने वाला हूं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है किसी भी अंतर्दशा को स्टडी करते वक्त, क्योंकि हम ये जानते हैं कि फल देने वाली जो होती है वो हमेशा अंतर्दशा होती है। महादशा तो इंसान की प्रकृति को चेंज करती है, फल अंतर्दशा देती है। इसलिए अंतर्दशा को पढ़ना बहुत जरूरी है कि वो आपकी कुंडली में कैसा है, कैसा नहीं है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है। तो वो कहते हैं कहते हैं कि महादशा स्वामी जब जन्म कुंडली में बलवान हो, दशा स्वामी, तब उसकी दशा के समय गोचरवश अपनी उच्च स्व राशि या मित्र राशि में रहता हुआ लगन से जिस भाव में भ्रमण करता है उस भाव का पुष्टिकारक होता है। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ यह है कि यदि महादशा स्वामी या अंतर्दशा स्वामी, जो भी आप लेना चाहे आप ले सकते हैं, अगर गोचर कुंडली में वो बलवान है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा है, शुभ ग्रहों से युत है, अगर वो बलवान है, तब उसकी दशा के समय, जब उसकी दशा आएगी, अगर गोचर में वो अपनी उच्च राशि, स्व राशि या मित्र राशि में होगा और जिस भाव में होगा, लगन से जिस भाव में होगा, उस भाव की वृद्धि करेगा। अगर वो लगन से चौथे भाव में होगा तो सुख की वृद्धि करेगा, लगन से पांचवें भाव में होगा तो संतान वृद्धि करेगा, लगन से छठे भाव में होगा तो रोग की हानि करेगा, शत्रु की हानि करेगा। ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा जरा इसके अंदर कि महादशा स्वामी या अंतर्दशा स्वामी जो कुंडली में आपकी है, अगर वो बलवान है, शुभ ग्रहों से ग्रस्त है, शुभ ग्रहों से युत है, तो अपनी अंतर्दशा में गोचर के समय यदि वह स्व राशि, मित्र राशि में रहता हुआ लगन से जिस भाव में भ्रमण करे, उस भाव का पुष्टिकारक होता है। इसी का दूसरा नियम यह है कि सपोज कीजिए कि अंतर्दशा स्वामी कुंडली के अंदर आपका कमजोर है, छठे आठवें बारहवें भाव में बैठा हुआ है, निर्बल है, पाप ग्रहों से ग्रस्त है, पाप ग्रहों से युत है। पाप ग्रहों मीन्स नैसर्गिक पाप ग्रह जो होते हैं आपके, उनसे ग्रस्त या युत है, तो वो कमजोर हो गया। अब जन्म कुंडली में वो बलहीन है, उसकी दशा आ गई, तब क्या होगा? तब ये होगा कि उसकी दशा के समय यदि वो गोचर में अपनी नीच राशि में चला गया, शत्रु राशि में चला गया या सूर्य से अस्त हो गया, तो लगन से जिस भाव में गोचर कर रहा है उस भाव की बहुत ज्यादा हानि होती है, उस भाव के बहुत ज्यादा विपरीत रिजल्ट मिलते हैं। समझ लीजिए इसको ठीक से। जिस ग्रह की अंतर्दशा या महादशा है, यदि वह जन्म कुंडली में बलहीन है तो गोचर के समय अगर वो अपनी नीच राशि में, शत्रु राशि में हो या अस्त हो सूर्य के पास होने से, तो गोचरवश लगन से जिस भाव में वो होता है उस भाव से संबंधित वो काफी हानि करता है। ये आपको ध्यान रखने वाली बात है। और बाई चांस अगर वो बलहीन हो और अपनी स्वयं राशि, उच्च राशि, मित्र राशि में वो गोचर करे, तो उस केस में लगन से जिस भाव में होगा उस भाव का वो उतना नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि गोचर उसका बहुत बढ़िया है। बलहीन जरूर है, बलहीन के फल तो मिलने हैं बलहीन वाले, लेकिन गोचर अच्छा है इसलिए इतना नुकसान वो नहीं करेगा। लेकिन बलहीन हो और गोचर भी अच्छा ना हो तो बहुत नुकसान होता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पॉइंट आपका कहीं भी इस्तेमाल होता है। जैसे आप चाहते हैं कि भाई आ, मुझे कल पेमेंट लेने जाना है, तो मैं कल जाऊं या ना जाऊं, या मैं आज पेमेंट लेने जाना चाहता हूं, अपनी कुछ गवर्नमेंट से मेरी पेमेंट ड्यू है वो लेने जाना चाहता हूं, तो मैं आज जाऊं या ना जाऊं, तो उसके लिए ये जवाब देने के लिए ये वाला जो नियम है, ये नियम बहुत अच्छा नियम है। इसमें क्या है, दशानाथ से किन किन स्थानों पे जब चंद्रमा गोचर में आता है तब शुभ फल करता है। दशानाथ से देखिए, गोचर हम लोगों ने पढ़ा है जन्मकालीन चंद्रमा से कहां कहां गोचर में ग्रह आते हैं तो अच्छे होते हैं, लेकिन दशानाथ से चंद्रमा का गोचर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसके लिए क्या कीजिए कि जो भी कुंडली है, जिस भी ग्रह की दशा चल रही है, दशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा, जो भी दशा आप लेना चाहें उसको लगन बना दीजिए और लगन बना के यह चेक कीजिए कि उससे चंद्रमा तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, नवें, दसवें और ग्यारहवें भाव में अगर है चंद्रमा, गोचर का चंद्रमा अगर तीसरे, पांचवें, छठे, सातवें, नवें, दसवें, ग्यारहवें भाव में है तो आपका काम सिद्ध होगा। लेकिन जरूरी यह है कि इन भावों में उसकी मित्र राशि हो, स्वयं राशि हो या उच्च राशि हो। आशा करता हूं आप समझे होंगे। एक बार मैं और रिपीट कर देता हूं उस चीज को कि चंद्रमा जो है, आप जिसकी भी अंतर्दशा चल रही है या प्रत्यंतर दशा चल रही है उसको आप लगन बना लीजिए। जैसे आप चाहते हैं कि आ, मैं देखना चाहता हूं कि जी मुझे आज कहीं जाना है और मेरा काम बनेगा या नहीं बनेगा, तो मैं सूक्ष्म दशा को ले लूंगा या प्राण दशा को ले लूंगा, उसको मैंने लगन बना लिया।
लगन बना के मैं क्या करता हूँ, अब मैं चेक करता हूँ कि गोचर का चंद्रमा जो है वो किस भाव में गोचर कर रहा है, अंतरदशा जो भी सूक्ष्म दशानाथ से तीसरे भाव में कर रहा है, पांचवें में कर रहा है, छठे में, सातवें में, नौवें में, दसवें में, ग्यारहवें में कर रहा है। अगर इन भावों में से किसी एक भाव में गोचर कर रहा है और वहां पे चंद्रमा की मित्र राशि है, स्वयं राशि है या उच्च राशि है या मूल त्रिकोण राशि है, तो हंड्रेड परसेंट आपका काम बन जाए। ये आपको ध्यान देना है, क्योंकि चंद्रमा एक राशि में केवल सवा दो दिन रहता है। तो ये गोचर बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके थ्रू आप बहुत सारे काम अपने सिद्ध होते हुए देख सकते हैं। अब यही क्वेश्चन है कि जिस ग्रह की अंतर्दशा हो, वही बात आ गई है कि जिस ग्रह की अंतर्दशा हो, यदि वह गोचरवश अपनी शत्रु राशि में जा रहा हो, नीच राशि में जा रहा हो या सूर्य के समीप होने से अस्त हो जाए तो वो कष्ट देगा। देखिए, किसी ग्रह की अंतर्दशा है आपके, आप सोच रहे हैं कि मेरा ग्रह ठीक है, वेल प्लेस्ड है, कुंडली के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो दशा अच्छी जानी चाहिए, लेकिन आपको रिजल्ट दशा इतने अच्छे नहीं मिल पा रहे हैं। तो आप हैरान हैं ये सोच के कि भाई रिजल्ट इतने अच्छे क्यों नहीं मिल पा रहे, जबकि मेरी दशा तो अच्छी होनी चाहिए, मेरा ग्रह अच्छी जगह प्लेस्ड है कुंडली के अंदर, अच्छे ग्रहों से दृष्ट है। वो रिजल्ट इसलिए आपको अच्छे नहीं मिल रहे कि गोचर में जिस ग्रह की आपकी अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा है वह अपनी शत्रु राशि में जा रहा है, नीच राशि में भ्रमण कर रहा है या सूर्य के समीप होने से अस्त हो गया है, जिसके कारण गोचर खराब होने के कारण वो आपको कष्ट भी दे रहा है। और फल तो वो देगा, क्योंकि 85% तो वह फल डिपेंड करते हैं अंतर्दशा, दशा, प्रत्यंतर दशा के ऊपर ही। 15% फल ही गोचर पर डिपेंड करते हैं। गोचर फलों में कमी पेशी कर सकता है, लेकिन वो फलों में कमी आ जाएगी क्योंकि गोचर अच्छा नहीं होगा। अब दूसरी बात लीजिए कि किसी ग्रह की अंतर्दशा चल रही है या प्रत्यंतर दशा चल रही है, अच्छी है कुंडली में आपके लिए, आप सोच रहे हैं अच्छी है, और वो कुंडली में गोचरवश वक्र राशि में हो गया, गोचरवश वक्र हो गया। कहां वक्र हो गया? अपनी स्वयं राशि में या उच्च राशि में। किसी ग्रह की अंतर्दशा है और यदि गोचर में वो अपनी स्वयं राशि या उच्च राशि में हो और साथ में वक्र हो जाए, तो वक्र हो जाएगा तो ज्यादा देर बैठेगा वहां पे, तो आपको और अच्छे फल मिलेंगे, क्योंकि वक्र वक्र होने से उसका चेष्टा बल बढ़ जाता है, तो वो और अच्छे फल देगा। तो एक पर्टिकुलर ग्रह की अंतर्दशा है या प्रत्यंतरदशा है, आप लग रहे हैं कि सोच रहे हैं कि फल तो उसका अच्छा मिलेगा मुझे, ग्रह अच्छी जगह प्लेस्ड है, शुभ ग्रहों से दृष्ट है, और अंतर्दशा में और गोचर के अंदर भी वो प्लेनेट जो है अंतर्दशानाथ या प्रत्यंतरदशानाथ अपनी स्वयं राशि में या उच्च राशि में है और साथ में वक्री भी हो गया, तो बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आप। उल्टे में उल्टा हो जाएगा, विपरीत रिजल्ट हो जाएगा। तो ये भी आपको ध्यान रखने वाली इसके अंदर बात है।
अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि यदि कोई अंतर्दशानाथ या प्रत्यंतरदशानाथ या कोई ग्रह आपको शुभ फल देने वाला है या अशुभ फल देने वाला है अपनी दशा में, जब भी मैं दशा का शब्द इस्तेमाल करूं तो आप उसको अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा या महादशा जो भी चाहें वो ले सकते हैं। तो कोई ग्रह यदि अपनी दशा में, अंतर्दशा में शुभ फल देने वाला है तो उसके शुभ फल कब मिलेंगे, या वो अशुभ फल देने वाला है तो उसके अशुभ फल कब मिलेंगे। ये मिलियन डॉलर क्वेश्चन हमेशा रहता है कि शुभ फल कब मिलेंगे। अब दशा तो मान लिया उसकी, प्रत्यंतर दशा तो मान लिया उसकी साल भर की है या छह महीने की है, तो फल कब मिलेंगे, शुभ फल कब मिलेंगे उसके। किसी ऐसे ग्रह की दशा आ गई, अंतर्दशा आ गई, चलिए प्रत्यंतर तो फिर भी छोटी होती है या उससे नीचे प्राण दशा, सूक्ष्म दशा तो और भी छोटी हो जाती है, लेकिन अंतर को ले लीजिए, अंतर्दशा तो डेढ़ साल, दो साल, तीन साल तक की भी हो सकती है शुक्र जैसे ग्रह की। तो ऐसी दशा आ गई तो आप कब ये देखेंगे भाई दो साल की अंतर्दशा है मेरी, मुझे शुभ फल कब मिलेगा। तो वो शुभ फल उसे जब मिलेगा जब जिसकी दशा है उसकी उच्च राशि में गोचरवश सूर्य आ जाए या बृहस्पति आ जाए। उच्च राशि में गोचरवश सूर्य या बृहस्पति आ जाए। सपोज कीजिए कि आप किसी ग्रह की दशा चल रही और वो दशा, या आप यही समझ के चलिए, मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूं इसके अंदर, उससे ज्यादा आपको होगा। मान लीजिए किसी कुंडली में शुक्र आपका अच्छा ग्रह है, वो आपको अच्छे फल देने वाला है, शुभ फल देने वाला है, तो उसके शुभ फल आपको कम मिलेंगे और उसकी अंतर्दशा चल रही है शुक्र की। तो आपको ये निकालना है कि शुक्र अच्छे फल देने वाला ग्रह है मेरी कुंडली में, अच्छी जगह प्लेस्ड है और उसकी अंतर्दशा भी चल रही है, तो मुझे उसके शुभ फल कम मिलेंगे। तो शुक्र की उच्च राशि मीन होती है, यानी जिसकी दशा चल रही है उसकी उच्च राशि ढूंढो कौन है, तो वो मीन होती है। ऐसी स्थिति में जब भी गोचरवश सूर्य मीन राशि में आएगा या बृहस्पति मीन राशि में आएगा तो वो शुभ फल मिलेगा। बहुत सिंपल है, आपको देखना। इसके अंदर थोड़ा रिसर्च से हम लोगों ने ये देखा है कि उच्च राशि का तो शास्त्रों में वर्णित है, लेकिन साथ में आप स्व राशि या मित्र राशि भी जोड़ सकते हैं। यानी किसी जन्म कुंडली में शुक्र शुभप्रद है और उसकी महादशा या अंतर्दशा चल रही है, तो शुक्र की उच्च राशि मीन है, तो ऐसी स्थिति में जब गोचरवश सूर्य मीन राशि में आएगा या अपनी स्व राशि में आएगा तब वो शुभ फल दे सकता है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके विपरीत कोई ग्रह जन्म कुंडली में कष्टप्रद है, कष्ट देने वाला है आपको, तब क्या होगा? और उसकी अंतर्दशा चल रही है तो उसे कष्ट फल कब मिलेंगे आपको, अशुभ फल कब मिलेंगे आपको? जब उस ग्रह की नीच राशि में या शत्रु राशि में गोचरवश सूर्य आएगा तो विशेष कष्ट होगा।
कोई ग्रह आपको कष्ट फल देने वाला है, अशुभ फल देने वाला है और उसकी अंतर्दशा चल रही है या प्रत्यंतर दशा चल रही है, तो कब उसके फल मिलेंगे आपको? कष्ट फल कब मिलेंगे? जब उसकी नीच राशि में या शत्रु राशि में गोचरवश सूर्य आएगा, तब उसके आपको अच्छे फल नहीं मिलेंगे। तो ये थे कुछ पॉइंट जो मैंने आपको बताए आज। आगे मैं और भी पॉइंट्स आपको बताऊंगा जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आशा करता हूं आपको समझ आए होंगे। समझना आए हो तो कृपया कमेंट्स करके पूछ लीजिएगा, रिप्लाई मिलेगा आपको उसका। इसके अलावा हम लोग एक ASTROLOGY की क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, प्रोफेशन के ऊपर भी क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग इच्छुक हैं वो संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।